नमस्कार दोस्तों, डीडी रिएक्षन वीडियो में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आलो तो आज जो वीडियो में आप लोगों के साथ देखने वाला हूँ और जिस वीडियो पर मैं रियक्षन देने चाह रहा हूँ वो वीडियो है, Catalyst Records का और इस वीडियो का जो टाइटल है, वो टाइटल है नरेंद्र मोदी इंडिया इस अ अच्छा, नरेंद्र मोदी इंडिया इस गिवर नॉट टेकर, जेपी नडड़ा शायद ये कह रहे हैं कि नड़ड़ा जी ने कुछ बयान दिया है कि जो भारत, जो नरेंद्र मोदी का भारत है, वो गिवर है, टेकर नहीं है, मतब चीजों को लेता नहीं है, वो देरा है तो इस पर चलिए देखते हैं, पाकिस्तान की जनता, क्या कहती है भई? आज का हमारा सवाल यह है, बेसिकली हमारी नेबरिंग कंट्री इंडिया, जिसकी हकुमत है बीजेपी, उनके जो प्रेज़ेंट है, उन्होंने ये कहा है कि इंडिया इस नौट टेकर, इंडिया इस अगिवर सही का है उन्होंने, सही बहला उन्होंने, कितना सही बहला है, देखें, एक्शली ऐसा होता है कि उनकी जो गवर्मन्न पॉलिसीज हैं, वो बहुत अच्छी है, यानि कि वहां पे एक्सपोर्ट बहुत अच्छी है, पाकिस्तान इस तरफ बिल्कु तोज़ेंग नहीं देत ट्रेड कर रहा है, वहां से समान ले रहा है, जबकि हम नहीं ऐसा कर सकते हैं, तो हमारी पाकिस्तान की इसमें बढ़ी कमी को ताहिये हैं, बिकॉज ऑफ आवर लीडर्शिप, मगर यह कि इंडिया का जहां तक है, वहां पे इस मामले में वो स्ट्रॉंग और नो डाउट, गुर्मेंट अच्छी हैं, वो प्राइवेट सेक्टर को आगे करते हैं, वहां पे रिलाइंस है, टाटा है, गोदरेज है, वहां पे कितनी बड़ी बड़ी ओर्गनिजेशन्स हैं, और एकॉनुमी जो है, वो प्राइवेट सेक्टर से ही उठता है, बिजनस्में तब कह ही तो बहुत बड़ी है ना उनकी जो मेजर एक्सपोर्ट ए वो आई टी है ठीक है और दुनिया मेरे ख़ल में कोई भी आई टी की ऐसी सलुशन नहीं है जो इंडियन के बगार हो हर मतलब आई टी में जो है ना वो दियार रूलिंग ना तो मतलब अच्छी बात है अगर वो कह रहे हम किसी कंट्री को आपको क्या लगता है उन्होंने तो कह दिया है आप इस बारे में क्या कहते हैं कितना सच है इस बात में जो इंडिया नजर आता है सारा इंडिया ऐसा तो नहीं है सब्सक्राइब करें कि आपकेसान की अरफ जारा कि परसंट और कीशान हें पर्शेंड़ भात करिभ कि में बहुत जादा है अवाम बहुत गरीब है साराब लोगों को देशित इस कैसान निर्द करिए खुआ है इजचिशन और यहां हमारे यह एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन जो है ना वो लोगों को पावर्टी लाइन से निकालती है, वन अफ दे बैस्ट विए जो है ना एक सिर्फ एजुकेशन पर फोकस कर लिए जाए ना तो आप दिखेंगे कि एक जबरतस चींज आ जाजाएगा. देखें एक साथ साथ मैं बात बताचा चलूँ, अभी पिछले महीने शायद वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है पाकिस्तान के ऊपर, तो उसमें मैं ये पढ़ रहा था, वर्ल्ल बैंक की रिपोर्ट पढ़ रहा था, उस पर कुछ काम कर रहा हूँ मैं, पाकिस्तान की एक 4% है और दूसरी तरफ अभी IMF की एक रिपोर्ट आई है भारत के लिए जिसमें ये बताया गया है कि भारत में एक्स्ट्रीम पोवर्टी मैं नॉर्बल पोवर्टी की बात नहीं करूं एक्स्ट्रीम पोवर्टी एक परसंट से भी कम कर दी है ये सोची कि कितनी बड़ी अच सरकारें कोशिश लगातार कर रही है कि गरीबी को कम किया जाए और उसी का नतीजा है कि आज ओवरॉल गरीबी 6% के राउंड है और एक्स्ट्रीम पोवर्टी हमने एक परसंट से भी नीचे लेकर आए हैं तो इसकी तो तारीफ मुझे लगता है कि आपनों को करनी चाहिए और एजुकिशन के मामले में भी और अब यूट्यूब में देखें इनके गाने माशाला हर जहां तक है कि फूरी अडरस्ट्री माशाला तरकी के गामजण है जिस तरह इन्होंने स्रीलंका की मदद की है मैं तो सलोट करता हूँ जिस तरह यह अपनी एकनोमी उपर से उपर लेकर और भी जा सकते हैं कि यह माशाला काफी तरक्य पर है यह आप समझते हैं कि यह स्टेट्मेंट बिल्कुल जाइज है कि इंडिया देने वालों में से है लेने वालों में से नहीं है बिल्कुल मैं यह बिल्कुल समाजता हूँ कि इंडिया देने वालों में से हैं लेने वालों से बिल्कुल नहीं है जी, अगर हम वेक्सिनेशन की बात करें, क्योंकि पिछले पिरिड था वो कॉविड बहुत ज्यादा था, 190 करोड वेक्सेंज जो है वो एक्सपोर्ट हुई है इंडिया से ठेक है आप इस बारे में क्या कहेंगे क्यों इंडिया इतनी तरक्की कर रहा है ना सिर्फ मेडिकल सेक्टर में बल्के हर सेक्टर में जहरी बात है अब माशल है जो इंडिया इतनी तरक्य कर रहा है तो जहरी उससे पिछे उसकी अवाम का स्पोर्ट है या दूसरे जो लोग स्पोर्ट काफी अच्छी उकनोमी जा रही है इंडिया की मैं तो यही समझ रहा हूँ के मैं खोद हीरान हूँ कि इंडिया इतना सबसे जादा एक्सपोर्ट की गई हैं इंडिया हर चीज को एक्सपोर्ट करता है जी बाराल वैक्सिन तोनों ने किया है मगर यह कि उनकी हर यहां ता कि वह पाकिसन से नमक मंगवा के तो वह अपने नाम से बाहर बेचते थे तो यह जो हमारा ख्योड़ा का नमक है यह इंडिया वाले एक्सपोर्ट करते थे अपने मुलक का बोल गए यह नहीं बोलते हैं अच्छा एक चीज़ मैं आपको क्लियर करता चलू लगे हाथ जो आपके यहां से जो नमक मंगवाते थे माल लीजिए बिजनस के लिए मंगवा रहे हैं अब इसका comparison मैं बताऊंगा कैसे इसका counter करूंगा वो जो हिमालेयन सॉल्ट है वो हमंगवाते थे हम वो process करते थे आपके यहां process नहीं होता वो हम हमारे यहां process करते थे उसको packaging करते थे और बेसे थे normal business process है वैसे मैं आपको बता दूँ कि दुनिया में top 3 में आता है salt producer देशों में भारत तॉप 3 दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा नमक का उत्पादक देश है producer देश है मेरा भारत आप इस बात को समझे दूसरा यह ठीक आप पता है कैसे यह दे रहे हैं हमारे यहां से cotton आपके हैं इंपोर्ट की जाती थी ठीक है cotton आपने हमारे यहां से इंपोर्ट की भाई आपकी textile industry लगातार यह गुहार लगा रही है कि भाई या भारत से cotton मंगाओ बहुत बुरी इस्तिती है और उसके वेज़े साब की textile industry को बहुत मुक्सान हो रहा है भारत के cotton नहीं जाने से अब उस cotton से आप बनाते थे कपड़ा औ made in Pakistan तो आप भी तो करते हो यह तो normal business है कि भाई आपने कच्चा माल वहां से मंगाया आप के हाँ था हमने कच्चा माल मंगाया प्रोसेस किया हमने अपना branding की packaging की बेज दी ठीक वैसे ही जैसे आपने हमारे यहां से कच्चा माल cotton मंगाया cotton को आपने वहां पे धागों में made in Pakistan तो बास्पती चावल तो क्या वो हर चीज ही हमारी बनाईवी एक्सपार्ट करते हैं नहीं नहीं हमारा बास्पती चावल और नमक यह में में चीज़ें थी कुछ हमारी sports goods हैं जो कि स्यालकोर से जाती है मैं इससे ज़्यादा नहीं मैं जानता आपको पता है दुनिया क टॉप राइस प्रोडूसर देश भी है इंडिया आपको अंदाजा है बास्मती चावल हमारे यहां भी जबरदस्त पैदा होता है क्या बोल रहे हो सर आप क्या बोल रहे हो सर आप और इंडिया क्योंकि एक्सपोर्टिंग कंट्री है वो अच्छी बात है इंडिया मेडिकल सेक्टर में ही नहीं बलके हर सेक्टर में हमसे आगे क्यों और अब तो ऐसा है कि इंडिया इस नोट टेकर इट्स गिवर नहीं इंडिया हर सेक्टर में आगे जी आप उनको अगर कंप्यूटर वर्ल में देख लें तो मेरा खाल है दुनिया में तीसरा चौथा नमबर है उनका वो कंप्यूटर में भी बहुत आगे हैं प्रोग्रामिंग में सौफट्वेर में हार्डवेर में वो इन सब चीजों नहीं पर नहीं है तो उसकी जो सेविटी परसंट जो नहीं वो इंपोर्ट करती है अब हमारा जो डॉलर प्राइस है हमारे से आदी प्राइस उनकी है ठीक है ना तो वो फार्मसुटिकल इंडिस्ट्री उनकी जादा बूस्ट कर रही है हमें जो चीज एक सो सी की पड़ती है उन्हें वो चीज जो एना नभरवे की पड़ती है तो वो बना के इंटरनेशनल मार्केट में यह यह दे सकते हैं जादा और वो इसलिए भी बनाते हैं कि उनकी इट सेल्फ बड़ी डिमार्ड है उनकी कंट्री में बहुत बड़ी डिमार्ड है लेट सबोज अगर एक इ जैसी कंट्री तो फिर कभी तरक्की ही ना गर पाती है वो अपने असूलों के बहुत पके हैं और उनके जो है ना हमानिटी के असूल बहुत है आप देखे ना जैपान में पिछले 25-30 साल से कोई चोरी नहीं भी कोई मडर नहीं हुआ वह लोग लाइन में घड़े रहते है उनको पता ही नहीं है तो इस पंट्राय के इस तो थैज भी यूऀ फिर यूज जो किया आप इसको पिर इंडिया से कैसे पार प्र नहीं है क्योंके एगकालिटी मेंटर्स कॉंटिटी ड़भेbutνεव yn इंडस्ट्री है वो शुरू से अब जब पार्टिशन होई तो मोस्ली इंडस्ट्री और हैवी इंडस्ट्री वो उनों को मिलती हैं जो आलड़ी दे मतलब वो उसको चला रहे थे तो वो फिर अब 74 एर में तरकी करनी थी ना हमें तो जो भी मिला था हमने वो भी डिस्ट्रॉइ कर दिया है अब देखे हमारी तो बेसिकली दो तीन चीजें हो रही है जो पुलिटिकल रसाकशी हो रही है पिछले 15 साल से वो लोगों के बारे में कुछ नी सोचा जा रहा हरा हर कोई अपने चकर में बढ़ा हुआ है आज हो रहा हुआ है जो रहा है लोगों का तो किसी कोई के क्क इसी इस सी कहीं पर नहीं हो रहो ही नहीं आप्र है पाकिस्तान में अभी तक आपस में यह लगए उयह है नौय श्री फिमरान क्हां यहिंसे कुछ निकलेंगे तो हम भी कुछ कर सकेंगे बस इस तरह है इंडिया क वो बहुत जादा सबसे बड़ी बात हो आजुकेशन एजुकेशन मारी उनसे बहुत जादा बैकर सकते हैं पकिता हो दो पाकिसान आज़ है आज़ा है कि हैंडिया जुहें जा रहा है ठीक है इंडिया ने एक सो तीस करोड लोगों की जान बचाई है कोविड के दौरान और अगर नहीं करोड वेक्सिन की गई है यह भी बात है देखे ना पाकिस्तान और इंडिया का कंपैरिजन आप ऐसे नहीं कर सकते हमारे तो सिर्फ सूबे भी चाहने है उनकी हमारी सिर्फ 22 करोड वाम है और उनकी अवाम भी देखे कितनी जाद है कौंटिटी मेटर अप कैसे गर सकते हैं अब उनकी अवाम इतनी जाद है कोविड तो पूरी दुनिया में भाल चुका था तो इसलिए उनने वेक्सिनेशन तो उनने जादा की होगी वेक्सिनेशन लाजमी कि यह उनकी कि है तो वह बच ँपकोन बच सकता था पड़ा झायप लिए ठीक होगी आखिना पॉर काम कि अदेशना उनकी कि है यहां मैं नुह पकिसान के लिए यह तका। पाकिससंग क्ली बहुत अची है चाधे वह ऐसे के देखें जभ पहले वाइश भाई साव आए बीजेपी के तो उन्होंने पोखरान में एटमिक ब्लास्ट किया था ठीक है जिसके जवाब में फिर हमें मुझबूरन चागी में करना पड़ा मैं अगर अगर बीजेपी वो ना ये भाई साब पहले भी किसी वीडियो में आये थे मुझे पक्का पक्का कन्फरमू में और य है ना मसला जो के बारार मुझे ये कहना तो नहीं चाहिए कि वहाँ पर जो नसली इम्तियाज है ना जैसे इंडियन मुस्लिम सिख क्रिस्टिन्स के साथ ये ये गलता है इससे इंडिया को बहुत ज़्या नुक्सान पहुंच सकता है बलके मैं समझता हूं कि पहुंचे गा तो नैशनली जब उसको नुक्सान पहुंचेगा तो ये पाकिसान के लिए ठीक है जी तो वीवर्स ये थी हमारे आज की वीडियो होपस हो कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी वीडियो का टॉपिक अच्छा लगा होगा लोगों के रिवियो पसंद आई होगी साथ मुझे दीजे इजाज़त मैं मिलूंगी आप से एक नए वीडियो एक नए टॉपिक के साथ तब तक अला हाफिस तो चलिए निमरा अहमद जी का वीडियो बड़ा अच्छा था यार और आखिर में जो भाई साथ बोल रहे थे वो दीरे दीरे खैर बुज़र्ग हैं सीनियर हैं तो बोलते बोलते दिल की बात जबाँ पे आ गई कि उधर भारत में सब बुरा होता रहेगा तो हमारा फायदा पाकिस्तान का चलिए आपनी अपनी सोच है भई कोई बात नहीं और इतनी बड़ी आबादी है तो छोटे मुटे लफडे होते रहेंगे और अगर आपकी तरह माइनर्टरीज को हम दबा के रखा होता हमने तो हमारी हालत भी आज आपके देश के जैसे होती कि आप कर्ज के वो सले दबे होते आपके PM को दरदर भटकना पड़ता है पैसो मागने के लिए कभी चाइना के पास कभी साओधिया के पास ना करगर नी पड़ती है आपके हाँ एजुकेशन जब आपने हमारे परमानू बम के धमाके से अगर आप सीखकर एटम बम ने आपने भी बना लि कि भई हमारे एजुकेशन को देखके आपने हाँ अपनी एजुकेशन पॉलिस क्यों ने बदली हमारे यहां के इंडस्ट्रीज को देखके आपने अपने हाँ के इंडस्ट्रीज क्यों ने बदली हमारे यहां के आईटी को देखके आपने अपने हाँ का आईटी क्यों ने बदला उसमें आप कुछ क्यों नहीं कर पाए आपने हमारे यहां का इंफरा देखके आपने यहां के इंफरा में क्यों इजाफा नहीं किया इस पर भी कभी सोचेगा एटम बम से रोटी नहीं मिलती रोटी मिलती है इंफरा से, रोटी मिलती है से रोटी मिलती है आई टी सेक्टर से लेकिन ये बात तो सच है कि भारत और पाकिस्तान का कोई अब तुलना तो ब्रेड में और सचिन में होगी ना हमारी सोच में फरक है हमारी परस्नलिटी में फरक है और ये फर्क मुझे लगता है कि भरना ये gap इतना ज़ादा बढ़ चुका है अच्छा आप इसका अंदाजा आप लगाईए ये gap कितना ज़ादा बढ़ा है दुनिया के टॉप के tech companies पर हमारे लोग बैठे हुए है आपका एक भी बंदा नहीं है हमारी 3.4 trillion के about हमारी economy हो गई है आपके अब बिलियंस में है साड़े 300-400 बिलियंस में जहां तक मुझे याद है आप सोचे कहां 3.4 billion कहां 3.4 billion आप समझे इस बात को कोई comparison नहीं और इसके पीछे भारत की जनता भारत की leadership दोनों ही इसकी बज़ा है और दोनों की वज़ा से ही भारत आज ग्रो कर रहा है और भारत के रहने वाले लोग मेरी बात को गवर से सुनिएगा भारत में रहने वाले हर जाती हर संपरदाय, हर धर्म हर मजभब के लोग मिलकर काम कर रहे हैं, जिसके वज़े से भारत तरक्की कर रहा है और आपके यहां यह काम नहीं हो रहा है क्योंकि हमारे यहां सब को बराबर का हक दिया गया है, आपके यहां बराबर का हक नहीं है जल्दी आजिर होता हूँ, एक और नए वीडियो के साथ नमस्कार जैहित